हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? तो बेटा आज का पेपर आपका ट्वेल्थ का इंग्लिश का कैसा गया, प्लीज़ कमेंट्स में करके बताओ मेरे को, कमेंट्स करो फटाफट, ठीक है। और मैं पेपर मेरे हाथ में अभी भी है, देखो मैंने पेपर देखा है, पेपर बहुत बहुत ही इजी पेपर है। हाँ, कुछ बच्चों ने मेरे को बताया कि थोड़ी सी लेंदी पेपर है, थोड़ी सी लेंथ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और आपके सेक्शन ए का क्वेश्चन तो बहुत बहुत अच्छा था, दोनों आपका जो पैसेज वगैरह से थे सिलेक्ट करके, और आपका जो ए है ग्रामर पोर्शन, ये भी थोड़ा सा मीडियम लेवल का था, उतना इजी नहीं कहा जाए, लेकिन मीडियम टफ भी नहीं था। और आपके जो लिटरेचर सेक्शन है वो तो बहुत बहुत ही इजी पेपर था। और जितना भी मैंने अपने बच्चों को सैम्पल पेपर में से करवाया था, बाद में मैंने क्या है ना फिफ्टीन सैम्पल पेपर बच्चों को दिया था, उसी फिफ्टीन सैम्पल में से टोटल एकदम अस्सी मार्क्स का क्वेश्चंस आया था, ठीक है। और नहीं तो आप वेबसाइट में जाके चेक भी कर सकते हो, ठीक है। और नहीं तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करना नेक्स्ट पेपरों के लिए। नेक्स्ट पेपर बहुत सारे बच्चों को केमिस्ट्री का पेपर है, ठीक है। जैसे कि भाई साइंस के बच्चों के लिए क्या होता है बेटा, आपका केमिस्ट्री का पेपर होगा। लेकिन यदि सपोज कॉमर्स के बच्चे हैं तो भाई उनका बल्ले बल्ले सीधे एलेवेंथ को आपका क्या है, मैथ का पेपर है, ठीक है। और जबकि साइंस वालों को क्या है, उससे पहले सिक्स मार्च को फिजिक्स का पेपर है। तो बेटा आप क्या है, और भी सैम्पल पेपर जितने भी है फटाफट आप देख लो, ठीक है। वेबसाइट में सैम्पल पेपर मिल जाएंगे, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक करो, आपको लिंक भी मिल जाएंगे। और ये भी तो पेपर आपका बहुत बहुत अच्छा है। मैं बहुत जल्द ही इसका आंसर्स भी फटाफट आपको मैं अपने वेबसाइट पे डालता हूँ, तो आप इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको आंसर्स वगैरह चेक करने में ईजी हो। तो ये वीडियो यहीं तक था कि मैंने एक रिव्यू दिया कि आपका जो इंग्लिश का पेपर था ट्वेल्थ का, बहुत बहुत ही अच्छा पेपर था। अब हमारा क्या है, ट्वेंटी सेवन्थ को हमारा इंग्लिश का पेपर टेंथ वालों के लिए है। तो बेटा आपके आसपास जितने भी स्टूडेंट्स हैं टेंथ के, तो यार वो फिफ्टीन सैम्पल पेपर कर लो। मैं एकदम चैलेंज करता हूँ, उसी फिफ्टीन सैम्पल पेपर में से सारा पेपर आना है, ठीक है। तो okay bye, thanks for watching this video, ठीक है। तो आप जाके चेक कर लो फटाफट।